Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, अगर आपने Smoothening, rebonding या केराटिन करवाई है तो आपको अपने बालों की खास केयर करनी पड़ेगी। कुछ दिनों के लिए आपको अपने बालों की बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी। अगर आप केयर नहीं करेंगे तो आपके बालों में बेंड पड़ जाएगा, आपके बाल फोल्ड हो जाएंगे, हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करूंगी। तो गाइज़, अगर आपने Smoothening, rebonding या केराटिन करवाई है तो उसके बाद कुछ दिनों के लिए, कम से कम वन वीक के लिए तो आपको अपने बालों का बहुत ज़्यादा खास ध्यान रखना है। आपको अपने बालों पर कॉम्बिंग करते रहने करते रहना है। बालों में टेंगल्स को बिल्कुल भी नहीं पड़ने देना है, टेंगल्स को रिमूव कर लेना है उसी टाइम। बालों को कानों के पीछे नहीं करना, सीरम का यूज़ करना है। सीरम के यूज़ से आपके बालों में इंस्टेंट शाइन आएगी, बालों में टेंगल्स नहीं पड़ेंगे। तो गाइस, सीरम को सीरम का यूज़ आपको ज़रूर करना है, चाहे आपने केराटिन कराई है, चाहे rebonding, चाहे आपने Smoothening करवाई है, आपको सीरम का यूज़ ज़रूर करना है। सिर्फ वन वीक के लिए अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर कर लेंगे तो आपके बालों में ना तो बेंड पड़ेगा, ना ही आपके बाल फोल्ड होंगे और ना ही आपके बाल हेयर फॉल आपके बालों में होगा। बिल्कुल भी हेयर फॉल नहीं होगा अगर कुछ दिनों के लिए अपने बालों की अच्छी केयर कर लेंगे। Smoothening के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं, जिससे कि हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। कुछ दिनों बाद ही अगर बालों की अच्छी केयर कर लेंगे तो हेयर फॉल नहीं होगा। इस तरह से मसाज ज़रूर करें Smoothening के बाद, जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन बिल्कुल ठीक रहेगा। कुछ देर के लिए, सिर्फ दो मिनट्स के लिए आपको ऐसे मसाज करनी है। तो गाइस, जब हम Smoothening करवाते हैं ना तो हमें ब्रेड करके या फिर फोल्ड बालों को करके नहीं सोना है। जब भी आपको सोना है, दिन में या रात में, आपको अपने बालों को इस तरह से नीचे की तरफ लमका कर ही सोना है। जब आपके वन वीक हो जाता है या फिफ्टीन डेज़ हो जाता है Smoothening करवाए, उसके बाद भी अगर आपको पॉनीटेल ब्रेड करनी है तो आपको बालों को नीचे की तरफ ही लमकाना है। गाइस, Smoothening करवाने के बाद आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट का ही यूज़ करना है। आप Clinic Plus shampoo, Dove shampoo या आयूर शैम्पू, ये सब शैम्पू आप मत यूज़ कीजिए। आपको प्रोफेशनल शैम्पू यूज़ करने हैं। मैट्रिक्स के यूज़ कर सकते हैं, बायोलाज के, लॉरियल एक्सटेंसो केयर के, ये सभी प्रोडक्ट प्रोफेशनल है, आप ये वाले प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। इन बातों का आपको खास ध्यान रखना पड़ेगा, फिर आपकी Smoothening लंबे टाइम तक चलेगी। गाइज़, अगर आपको वाइट हेयर या ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है और आप अपने बालों पर मेहंदी का यूज़ करते हैं, कलर का यूज़ करते हैं, तो Smoothening करवाने के बाद कुछ दिनों के लिए आपको अपने बालों पर कोई भी मेहंदी नहीं लगानी है, कोई भी कलर का यूज़ नहीं करना है। इससे आपके बाल बिल्कुल रफ़ हो जाएंगे फ्रंट से और बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे। Smoothening का Smoothening वाली लुक तो बिल्कुल भी बालों में रह नहीं जाएगी, इसीलिए कुछ दिनों के लिए आपको कलर का यूज़ नहीं करना है। कम से कम पंद्रह दिनों के लिए या ट्वेंटी डेज़ के लिए तो आपको कलर का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है।
अगर आपको 15 डेज़ के बाद कलर का यूज़ करना है तो अच्छे वाले ब्रांड का ही कलर यूज़ कीजिए। गाइस मास्क का यूज़ ज़रूर कीजिए। Smoothening करवाने के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, तो अगर आप मास्क का यूज़ करेंगे तो उससे आपके बाल ड्राई भी नहीं होंगे और हेयर फॉल भी नहीं होगा। आप बायोलाज, मैट्रिक्स, मिस केयर, ये सभी लॉरियल एक्सटेंसो केयर, ये सभी मास्क ट्राई करके देखिए। इनमें से कोई भी अच्छा मास्क ट्राई कीजिए। आपको मास्क ज़रूर यूज़ करना है। 15 डेज़ में एक बार मास्क का यूज़ ज़रूर करें। इसके अलावा कंडीशनर का यूज़ जब भी आप हेयर वॉश करते हैं उसके बाद आपको कंडीशनर का यूज़ ज़रूर करना है। इनसे सभी चीज़ों से आपके बालों में टैंगल्स नहीं बढ़ेंगे, आपके बाल स्मूथ, सिल्की एंड सॉफ्ट रहेंगे। Smoothening वाली लुक काफ़ी टाइम तक आपकी रहेगी, आपके बाल काफ़ी टाइम तक बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, सिल्की रहेंगे। तो गाइस Smoothening करवाने के बाद आपको रबड़ बैंड का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ कुछ दिनों के लिए। पॉनीटेल आपको नहीं करनी है, हाई पॉनीटेल नहीं करनी है, टाइट पॉनीटेल नहीं करनी है, टाइट ब्रेड नहीं बनानी है। अगर आप टाइट पॉनीटेल करेंगे, हाई पॉनीटेल करेंगे तो आपके पॉनीटेल वाली जगह पर बेंड पड़ सकता है, वहाँ से आपके बाल फोल्ड हो जाएंगे, जिससे कि Smoothening वाली लुक बिल्कुल भी नहीं रह जाएगी। आपके बाल बिल्कुल साफ पता लगेंगे कि फोल्ड हो चुके हैं। 15 या 20 डेज़ के लिए अगर आप पूरे प्रिकॉशंस लेंगे बालों पर तो आपके बाल काफ़ी लंबे टाइम तक बिल्कुल सिल्की सॉफ्ट रहेंगे, स्ट्रेट रहेंगे। उसके बाद आप हाई पॉनीटेल कर सकते हैं। स्क्रंचीज़ का आप यूज़ कीजिए। तो गाइस Smoothening करवाने के बाद कुछ दिनों के लिए आपको बालों पर ऑयलिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। फिफ्टी वही 15 या 20 डेज़ के लिए आपको ये सारे प्रिकॉशंस लेने हैं। बहुत अगर आप अपने बालों को अच्छा रखना चाहते हो तो कम से कम एक महीने के लिए ये सारे प्रिकॉशंस ले लीजिए। इसके बाद आप अपने बालों पर ऑयलिंग भी कर सकते हैं, ब्रेड भी बना सकते हैं, पॉनीटेल भी कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आप इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके ना तो हेयर फॉल होगा, ना ही आपके बालों में बेंड पड़ेगा, ना ही आपके बाल फोल्ड होंगे। तो गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.